Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। कार्डिगन, कोटी, girls sweater, jacket, gents half sweater आदि में बन के देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आया है। ये देखिए ये हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए ये हमारे पैटर्न का बैक साइड है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने नाइन के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है, दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो। हमारा ये पैटर्न नाइन के मल्टीपल में आएगा। तो देखिए ये हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो गया। नौ फंदों में से देखिए दो फंदे सीधे बुने, ये दो फंदे सीधे बुने। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से ऐसे सीधी साइड से दो फंदे एक साथ बुनेंगे। ये दो का एक कर लेंगे, ये दो का एक किया, धागा अपनी साइड करेंगे जाली डालने के लिए और एक फंदा सीधा बुनेंगे इस तरीके से। फिर देखिए धागा अपनी साइड करेंगे एक जाली डालने के लिए और नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने, दो का एक करेंगे। तो देखिए ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हम दो फंदे सीधे बुनेंगे। ये देखिए ये पहला फंदा छोड़ के ये नौ फंदों में हमारा पैटर्न आ गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। अब यही नौ फंदों का प्रोसेस हमें आगे रिपीट करना है। तो देखिए दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो, दो फंदे सीधे। नौ फंदों में से हमने दो फंदे सीधे बुने, अब दो फंदे एक साथ बुनेंगे। ये देखिए दो का एक कर लेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक जाली डालेंगे। नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। तो देखिए ऐसे सिलाई बैक साइड की तरफ से डालेंगे और देखिए दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए दो फंदे सीधे और लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। पूरे पैटर्न में हमने रॉन्ग साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारे पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा सीधा बुना। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुने, दो का एक करेंगे तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर लेंगे। ये दो का एक किया, फिर देखिए धागा अपनी साइड जाली डालने के लिए और तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे। फिर धागा अपनी साइड करेंगे जाली डालने के लिए और देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे तो दो का एक कर लेंगे ऐसे, ये दो का एक किया। फिर देखिए नेक्स्ट एक फंदा सीधा। तो देखिए ये नौ फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। यही नौ फंदों का प्रोसेस आगे रिपीट करेंगे। एक फंदा सीधा, नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, ये दो का एक कर लेंगे। फिर एक जाली डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे। फिर एक जाली डालेंगे, दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे, ये देखिए दो का एक, फिर एक फंदा सीधा, फिर लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। बैक साइड से जो सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे और फ्रंट साइड से जो सेवन्थ रो आएगी थर्ड रो की तरह बुनेंगे और रॉन्ग साइड से जो हमारी एट्थ रो आएगी उसको हम फोर्थ रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। यानी कि हमने यही चार सिलाइयों का प्रोसेस आगे रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं।
दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.